प्रेस करें मेरे यूटूब चैनल सेविसिंग को और प्रेस करें बेल आइकन पर सारे लिटेश यूजफूल अपटेश सबसे पहले जानने के लिए और ये बिलकुल फ्री है हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई योटूब चैनल सैविसे फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आप से बात करेंगे दाथ खाज और खुजली को जड़ से खतम करने के कुछ आसान उपाई के बारे में दाथ खाज खुजली ये आज की एक आम बिमारी है जो की हमारे सकेन पे होती है दाथ होने पे हमारे सकेन पर लाल पन आने लगता है और बहुत सा जोर से खुजली होने लगती है ज़्यादा खुजनी करने से सकिन लाल हो जाती है दाद वैसे तो ज़्यादा तर चहरे, गले, हाथ और पैरों पे होता है दाद खाज खुजली का इलाज देसी घरीली उपाई से किया जा सकता है अगर आपको दाद की वज़े से खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है तो उस जगे देसी घी को हलका सा गरम करके मालिश करें इससे बड़ी राहत मिलेगी अगर आपके पैर या हाथ में दाद खाज की समस्या है तो नारियल तेल और कपूर को मिलाकर दाद या खाज पर लगाने से राहत मिलती है पान का पत्ता और शेहत एक बहुत ही सरल देसी इलाज है जिससे दाद खाज खुजली से छुटकारा पाया जा सकता है पान के पते में शेहत को लगा कर दाद पर लगाने से राहत मिलेगी एक चमच खाने वाला सोडा को लेकर उसमें एक चमच साफ पानी को मिला ले फिर उसे खुजली या दाद वाली जगे पर लगा कर छोड़ दे इस उपाई को देद में तीन बार दोराए तो कुछ ही दिनों में आपकी दाद खाट खुजली से चुटकारा मिल जाएगा तो फ्रेंड्स उमीद करती हूँ मेरी इंफॉर्मेशन आपको पसंद आयोगी पसंद आने पर इसे लाइक और शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फ्रेंड्स